Hello bloggers, welcome to Soumya Help. दोस्तों आज के टाइम पे जब भी हम लोग ब्लॉग बनाने के लिए सोचते हैं, यानी कि मेरा कहने का मतलब है जो भी इंडियन ब्लॉगर्स ब्लॉगिंग करने आते हैं, 90% ब्लॉगर क्या करते हैं, इंडिया को टारगेट करके ही ब्लॉग बनाते हैं। तो इसीलिए हमारा जो मार्केट है, इंडियन मार्केट है, वो कॉम्पिटिटिव हो जाता है। लेकिन 10% ऐसे ब्लॉगर्स हैं जो अभी के टाइम पे इंटरनेशनल लेवल पे ब्लॉगिंग करते हैं, यानी कि फॉरेन कंट्रीज को टारगेट करते हैं, जिससे कि सेम एफर्ट में ज़्यादा कमाई होता है। और जो भी एक बार इंटरनेशनल ब्लॉगिंग में घुस जाएगा, उसे अपॉर्चुनिटी दिखेगा, उसके बाद कभी भी वो भाई इंडिया को सिर्फ टारगेट करके ब्लॉग नहीं बनाएगा, क्योंकि अगर सेम एफर्ट में आपको ज़्यादा कमाई हो रहा है तो आप क्यों ना करो। और जब हम इंटरनेशनल ब्लॉगिंग की बात करते हैं तो सबसे पहला कंट्री आता है भाई यूएसए। और यूएस के अंदर बहुत सारे ऐसे नीचे जहां पे आप काम करके हाई अर्निंग कर सकते हो लो एफर्ट में। तो ऐसे ही दोस्तों आज मैं 5 नीच बताऊंगा और ये जो नीच मैं आपको बताऊंगा उसका अर्निंग पोटेंशियल का प्रूफ भी आपको दूंगा। और ये वीडियो लाने के लिए इसलिए थोड़ा लेट हुआ क्योंकि मैंने कुछ लोगों को रीच आउट किया जो कि अभी इंटरनेशनल ब्लॉगिंग कर रहे हैं, मोस्टली यूएस को फोकस कर रहे हैं, और उनका Earning Proof भी मैं आपको दिखाऊंगा। इसीलिए आज का वीडियो आप सबके लिए इंपॉर्टेंट है और मैं एंड में आपको एक ऐसा नीच बताऊंगा जो कि बहुत ईजी है, ठीक है। तो विदाउट वेस्टिंग टाइम आज का वीडियो शुरू करते हैं। ब्लॉगिंग इंडस्ट्री में अगर हम देखें, एक नहीं दो नहीं बहुत सारे, यानी कि अनलिमिटेड नीच होता है जहां पे हम लोग ब्लॉग बना सकते हैं। लेकिन ये जो वीडियो में मैं आपको दिखाऊंगा, मैंने कुछ लोगों को रीच आउट किया जो कि मोस्टली ब्लॉगिंग कर रहे हैं यूएस को टारगेट करके, और उनका Earning Proof मैं आपको दिखाऊंगा। इसलिए मैं यहाँ पे ओनली 5 नीच आपको बताऊंगा जो कि आप लोगों के लिए हेल्पफुल हो सकता है और उस पर आप लोग काम भी कर सकते हो। और जैसे कि मैंने कहा है, एक लो कंपटीशन और इजी नीच बताऊंगा लास्ट में, जो कि बहुत ईजी है आप लोगों के लिए भी, ठीक है। तो चलिए सबसे पहला नीच बात करते हैं। सबसे पहला नीच दोस्तों है फाइनेंस। और ये नीच इतना इजी नहीं है, लेकिन इसका अर्निंग पोटेंशियल आप जब देखोगे तो आपको लगेगा कि भाई इतना तो हम कर ही सकते हैं। आपको भले ही 1 लाख ट्रैफिक ना आए, आपको भाई 1000 ट्रैफिक मतलब 1000 ट्रैफिक डेली का होगा तब भी आप बहुत अच्छा कमाई करोगे। एक बार इनका Earning Proof देख लेना जब मैं आपको दिखाऊंगा, ठीक है। और ये नीच पे मैं अभी कोई वेबसाइट ओपन करके नहीं दिखा रहा हूँ क्योंकि ये कोई केस स्टडी वाला नहीं है। इस पे मैं आपको बस ऐसे कुछ नीच के बारे में बताऊंगा ताकि ये वीडियो बहुत लंबा ना बने और आपको सारे नीच के बारे में पता लग जाए। तो सबसे पहले आप लोग इसका Earning Proof देख लो। एक ब्लॉगर इस पे काम करते हैं, बहुत मुश्किल से मैंने उनको रीच आउट किया और उन्होंने अपना स्क्रीनशॉट शेयर किया। अभी आप स्क्रीन पे वो देख सकते हो उनका लाइव Earning Proof फाइनेंस पे काम करते हैं। और आप पेज व्यू देखो कितना कम है और सीपीसी कितना अच्छा है। हालांकि ये जब दिए स्क्रीनशॉट आज का सीपीसी उनका कम था, इससे भी उनको ज़्यादा सीपीसी मिलता है। और कभी-कभी उन्होंने बताया कि 80-90 डॉलर का सीपीसी एक एक क्लिक का मिला है, ठीक है। तो समझ सकते हो कितना ज़्यादा अपॉर्चुनिटी है इस नीच पे। लेकिन इस नीच पे काम करना थोड़ा सा टफ है क्योंकि इतना ईजी भी नहीं है ये नीच, लेकिन स्टिल इस पे बहुत ज़्यादा अर्निंग अपॉर्चुनिटी है। जैसे कि आप देख पा रहे होंगे ओनली 1000 पेज भी के अंदर इतना अच्छा कमाई है। तो आप सोचो अगर एक दो लाख ट्रैफिक आ ही गया मतलब डेली बेसिस पे, तो कितना ज़्यादा कमाई हो जाएगा, ठीक है। तो फाइनेंस सबसे बहुत बड़ा अर्निंग अपॉर्चुनिटी वाला नीचे है हर एक कंट्री में, लेकिन यूएस में तो ज़्यादा कमाई है, ठीक है। अब नेक्स्ट नीच यानी कि सेकेंड नीच पे बात करते हैं जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है। सेकेंड नीच है गेमिंग, और गेमिंग नीच आप मान लो भाई ये इतना कॉम्पिटेटिव नहीं है, ये बहुत इजी नीच है, बहुत मतलब इस पे हर टाइम में नए नए गेम्स आते हैं, उन पे हम काम कर सकते हैं और अच्छा खासा result भी ले सकते हैं, और इसमें भी अर्निंग अपॉर्चुनिटी बहुत सही है। और गेमिंग नीच पे भी कुछ ब्लॉगर्स यूएस को टारगेट करके काम कर रहे हैं और उनको मैंने रीच आउट किया तो उन्होंने भी अपना अर्निंग का स्क्रीनशॉट मुझे भेजा, जो कि अभी मैं आपको दिखा रहा हूँ। आप लोग खुद देखिए इनका Earning Proof. भाई ये जो Earning Proof मैं आपको दिखा रहा हूँ, आप खुद देखो गेमिंग नीच पे इनको कितना अच्छा सीपीसी मिल रहा है और उसके साथ कमाई भी आप सामने देख ही रहे हो। और अगर इनका ट्रैफिक और थोड़ा बढ़ जाता है, इनका भी कमाई बहुत अच्छा होगा। जबकि हमारे यहाँ पे फ्री फायर और पबजी के लेके अगर आप गेमिंग वेबसाइट बनाओगे तो जो सीपीसी होता है वो टेन सेंट, पंद्रह सेंट या फिर फाइव सेंट ही रहता है, तो कमाई इतना खास दिखता नहीं है। लेकिन आप खुद देखो यूएस के अंदर कितना अच्छा कमाई है गेमिंग नीच के ऊपर, और इस पर इतना ज़्यादा कंपटीशन है भी नहीं, क्योंकि हर टाइम नए नए गेम्स आते हैं और उस पर आप काम कर सकते हो। और अभी मैं कोई रेफरेंस साइट नहीं बता रहा हूँ, क्योंकि इस पर मैं डेडिकेटेडली गाइड्स लाऊंगा, प्रॉपरली केस स्टडी के थ्रू समझाऊंगा कि आप इस तरह वेबसाइट कैसे बना सकते हो। अगर आप लोग इंटरेस्टेड हो भाई फॉरेन कंट्री का कुछ ऐसे नीच हम लोग एक्सप्लोर करें, ऐसे वेबसाइट एक्सप्लोर करें कि हम लोग कैसे टारगेट कर सकते हैं, कैसे वेबसाइट बना सकते हैं, तो डेफिनेटली कमेंट करना, ठीक है। तो यहाँ पे मैंने आपको दो नीच बताया, फाइनेंस एंड गेमिंग, और ये दोनों में मेरा गेमिंग बहुत सही, मतलब मुझे बहुत अच्छा लगता है गेमिंग नीच। अभी उसके बाद हम लोग थर्ड नीच पे डिस्कस करते हैं। थर्ड नीच दोस्तों है हेल्थ नीच, और हेल्थ नीच सबसे पावरफुल नीच है। इस पे एडसेंस की तरफ लोग देखते ही नहीं है क्योंकि इस पे इतना ज़्यादा अफिलिएट कमीशन बनता है। और इसीलिए दोस्तों मैंने जितने बंदों को ट्राई किया इसको, मतलब अपना प्रूफ दो थोड़ा, किसी ने भी रेडी नहीं था कि भाई इस पे हम प्रूफ नहीं देंगे, ना ही वेबसाइट के बारे में बताएंगे, ना ही अर्निंग के बारे में बताएंगे। लेकिन भाई मुझे आज एक ब्लॉगर पर्सनली पता है हेल्थ पे बहुत ज़्यादा अपॉर्चुनिटी है, क्योंकि बहुत सारे प्रोडक्ट सेल होते हैं, जहाँ पे भी प्रोडक्ट का लेन देन होता है, सेल होता है, भाई वहाँ पे पैसा भर भर के है। और यहाँ पे हर एक कंपनी नया नया प्रोडक्ट निकालते हैं और अफिलिएट मार्केटिंग का स्ट्रेटेजी भी होता है और इस पे बहुत सारे अपॉर्चुनिटी है। और मैं अपना एक फ्रेंड का रेफरेंस दूंगा यहाँ पे, वो सिर्फ वेट गेन पे काम करता है और उसका भी मतलब बहुत अच्छा रेवेन्यू बनता है, क्योंकि आप खुद समझो जो चीज़ पे लोग ज़्यादा काम करते हैं उनसे हमें थोड़ा हट के काम करना है। देखिए ज़्यादातर लोग वेट लॉस पे काम करते हैं, बहुत रेयर लोग वेट गेन पे काम करते हैं, इसलिए उसने पकड़ा वेट गेन और उस पर बहुत अच्छा result ले रहा है, ठीक है। तो ये था हमारा थर्ड नीच। अभी फोर्थ नीच पे बात करते हैं, और फोर्थ नीच पे इंपॉर्टेंट नीच है आप लोगों के लिए और इस पे भी बहुत अच्छा रेवेन्यू बन सकता है। फोर्थ नंबर नीच दोस्तों अफिलिएट मार्केटिंग के अंडर बहुत बड़ा नीच है और इस पे बहुत सारे सब niche, micro niche, nano niche आते हैं।
इसलिए मैं आपको सर नीच बता रहा हूँ, इसको डेमोन्स्ट्रेट करके हम लोग बाद में इसके बारे में डिटेल में कवर करेंगे कि एक एक नीच पे, एक एक माइक्रो नीच पे कैसे आप लोग काम कर सकते हो। तो अभी हम जानते हैं फोर्थ नंबर नीचे होम डेकोरेशन। दोस्तों जैसे कि हम लोग नॉर्मल इंडियन फैमिली में क्या होता है, एक बार हम लोग घर बना लेते हैं तो उसको इतना ध्यान नहीं देते हैं, आगे उसको मॉडिफाई करेंगे, ये करेंगे, वो करेंगे। लेकिन फॉरेन कंट्री पे ऐसा नहीं है भाई, एक बार घर बना लेंगे लेकिन सौ बार उसको मॉडिफाई कर लेंगे, उसका डिज़ाइन थोड़े टाइम के बाद चेंज करेंगे, कुछ और चीज़ें ऐड करेंगे। तो हमेशा वो लोग क्या करते हैं, अपना डिज़ाइन को अपग्रेड करते हैं, उसके लिए वो प्रोडक्ट पिक करते हैं, कहाँ से भाई, ऑनलाइन से ज़्यादातर मंगाते हैं। तो यहाँ पे अपॉर्चुनिटी बनता है, हम लोग अफिलिएट मार्केटिंग ईजिली कर सकते हैं कोई सिंगल प्रोडक्ट को चूज करके। और यहाँ पे सिंगल प्रोडक्ट में हम लोग काम करने का बहुत ईजी होता है भाई, माइक्रो निच बनता है, नैनो निच ब्लॉग बनता है, जिससे कि हम लोग इजीली अपना ऑथोरिटी बिल्ड करके रैंक कर सकते हैं और अफिलिएट कमीशन बहुत अच्छा जनरेट कर सकते हैं। अभी दोस्तों टाइम है फिफ्थ नंबर निच के बारे में, क्योंकि फिफ्थ नंबर निच ऐसा है कि भाई आप लोग कॉपी पेस्ट कर सकते हो और स्टिल इस पे अपॉर्चुनिटी बहुत ज़्यादा है, आप लोग कमाई कर सकते हो, वो भी सिर्फ कॉपी पेस्ट करके। और अभी मैं आपको Earning Proof भी दिखा दूंगा कि भाई कितना कमाई हो सकता है, लोग कर भी रहे हैं, ठीक है। तो सबसे पहले नीच सुन लो, नीच है बायोग्राफी। फॉरेन कंट्री हो या फिर इंडिया हो या फिर कहीं पे भी हो, जब कोई इंसान पॉपुलर हो जाता है उसके बारे में बहुत सारे सर्चेस होते हैं इंटरनेट पे, तो उस कंडीशन पे ये जो डेटा है एक पर्सन का वो कॉपी पेस्ट हो सकता है। और इसका ऑलरेडी मैंने कंप्लीट गाइड बना रखा है, आप लोग स्क्रीन पे देख सकते हो तीनों वीडियो, कैसे रिसर्च करना है, कैसे ब्लॉग सेटअप करना है, कैसे काम करना है, प्रॉपरली बना रखा है, आप लोग देख के बना सकते हो ब्लॉग। और इस पे कॉपी पेस्ट करके भी आप लोग आसानी से रैंक भी कर पाओगे, ठीक है। तो इसीलिए इस निच का Earning Proof भी आप लोग देख लो। लेकिन इस पे ऐसा है कि कॉपी पेस्ट है और इजी है, लेकिन भाई अर्निंग के मामले में थोड़ा सा कम है, लेकिन आप लोग कॉपी पेस्ट करोगे तो चलेगा, कोई दिक्कत नहीं। अभी आप लोग देख पा रहे हो इसका Earning Proof, जो कि मतलब चार पाँच हज़ार विजिटर है स्टिल इस पे कमाई इतना भी ज़्यादा नहीं है, लेकिन इतना भी बुरा भी नहीं है, ठीक है। और अगर आप इंडिया के लिए टारगेट करोगे तो आपको सीपीसी भाई 0.01 ही मिलेगा और सीटीआर भी वैसे कम रहता है इसमें। तो बेहतर होगा अगर आप बायोग्राफी पे काम करना चाहते हो, कॉपी पेस्ट करना चाहते हो, बेहतर होगा आप लोग यूएस को ही फोकस करो, टायर वन कंट्रीज को फोकस करो, अच्छा result मिलेगा। और ये था मोस्टली पांच निच मैंने आपको बताया, जो कि ऑलरेडी आपने इंटरनेट से सुना होगा, लेकिन मैंने इससे आपको अर्निंग का प्रूफ दिखाया जो कि लोग कमाई कर रहे हैं। वो थोड़ा यूनिक इंसाइट है, अगर आप चाहो तो आप लोग कर सकते हो। और अगर हम लोग डेडिकेटेडली, भाई निच तो बहुत सारे हैं, लेकिन हर एक निच को एक्सप्लोर करना, उस पर ब्लॉग कैसे बनाना है, उस पर काम कैसे करना है, ये इंटरनेट पे बहुत कम आइडिया है। अगर आप लोग चाहते हो मैं ऐसे इंटरनेशनल ब्लॉगिंग को एक्सप्लोर करूं, एक एक निच मैं आपको एक्सप्लोर करके दिखाऊं, तो कमेंट करके जरूर बताना। और आज का वीडियो कैसे लगा डेफिनेटली कमेंट करना। मिलते हैं अगले एक फ्रेश वीडियो के साथ, लेकिन अगर कुछ डाउट रहा कमेंट कर सकते हो। तो तब तक के लिए धन्यवाद एंड लेट्स ग्रो टुगेदर।